प्रदेश में अब विभिन्न राज्यों से लौट रहे प्रवासी श्रमिकों को भी मनरेगा में रोजगार दिया जाएगा। उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने इस संबंध में विभाग के अधिकारियों को निर्देश जारी किए हैं। पायलट ने कहा है कि प्रदेश भर में विशेष अभियान चलाकर प्रवासी श्रमिकों से प्रपत्र छह भरवाया जाएगा और आवश्यकता अनुसार प्रवासी श्रमिकों के नए जॉब कार्ड भी बनाए जाएंगे। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Ashok Gaholt की ओर से सांसद और विधायकों के साथ की जा रही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कई सांसद और विधायकों की ओर से यह डिमांड रखी गई थी, जिस पर विभागीय मंत्री सचिन पायलट ने यह फैसला किया। पायलट ने कहा कि मनरेगा में करीब 25 लाख श्रमिक काम कर रहे हैं, जो देश भर में प्रथम स्थान पर है, और ये भी कहा कि मनरेगा के माध्यम से रोजगार उपलब्ध करवाकर लोगों को आर्थिक संबल देने का काम किया जा रहा है।